नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Jammu Links News में और मैं हूं विशाल शर्मा। डॉक्टर Farooq Abdullah जो कि Jammu Kashmir National Conference के president हैं, उनको लेकर एक बड़ी खबर है और खबर यह है कि डॉक्टर Farooq Abdullah ने जो है वो पार्टी के president post से जो है वो रिजाइन करने का अपना जो फैसला है वो लिया है। उन्होंने ये साफ कर दिया है कि वो अब Jammu Kashmir National Conference के प्रधान के पद पर जो है वो आसीन नहीं रहेंगे और अब इस पद पर जो है वो जल्द चुनाव होंगे, यानी कि 5 दिसंबर को जो है वो National Conference का अगला जो मुखिया होगा वो निर्धारित हो जाएगा, उसका चुनाव हो जाएगा। लेकिन डॉक्टर Farooq Abdullah उन्होंने पूरे पार्टी वर्कर्स को अपने इस फैसले से जो है वो हैरान किया है। उन्होंने ये साफ कर दिया है कि वो अब Jammu Kashmir National Conference के president के तौर पर जो है वो नहीं बने रहना चाहते हैं। इसके पीछे क्या रीजन है वो फिलहाल उन्होंने साफ नहीं किया है, लेकिन National Conference की तरफ से जो ऑफिशियल स्टेटमेंट आया है उसमें ये लिखा गया है कि डॉक्टर Farooq Abdullah ने जो है वो अपने कुलीग्स को ये इन्फॉर्म किया है कि वो अब स्टेप डाउन करना चाहते हैं as a president of JKNC और सभी उनके साथियों ने बहुत प्रयास किए उन्हें मनाने के लिए कि वो अपने फैसले को एक बार पुनः रिव्यू करें और president का जो पद उनके पास है उसे वो ना छोड़ें। लेकिन Farooq Abdullah जो हैं वो अपने इस फैसले पर एडमिट हैं, यानी कि अड़े हुए हैं और अंततः इसके बाद अब और कोई भी चारा जो है वो पार्टी के लीडरान के पास नहीं बचता है और इसीलिए जो है उन्होंने जो पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं उनसे ये कहा है कि as per the party constitution आप इलेक्शन जो है वो with in the party conduct करिए, जो कि 5 दिसंबर को हो जाएंगे, यानी कि 5 दिसंबर को जो चुनावी प्रक्रिया है वो पूरी हो जाएगी और उस वक्त तक डॉक्टर Farooq Abdullah ही जो है वो National Conference के प्रधान रहेंगे। यानी कि डॉक्टर Farooq Abdullah जो कि मौजूदा प्रधान है National Conference के, अब वो केवल 5 दिसंबर तक ही पार्टी के president रहेंगे और उसके बाद National Conference का नया मुखिया होगा। अब सवाल यह है कि जब Jammu Kashmir में चुनाव होने वाले हैं और National Conference को किसी बड़े विजनरी लीडर की जरूरत है, तो ऐसे समय में डॉक्टर Farooq Abdullah इतना अहम पद क्यों छोड़ रहे हैं? क्यों पार्टी के एज अ president वो नहीं बने रहना चाहते हैं, जबकि पार्टी को इस समय उनकी सख्त जरूरत है, क्योंकि आगे चुनाव होने वाले हैं और चुनावों में एक विजनरी लीडर का पार्टी के president post पर होना बहुत जरूरी रहता है। पार्टी के जो लीडर है उनका हौसला बना रहता है और ऐसे में अगर Farooq Abdullah ने स्टेप डाउन करने का फैसला लिया है तो कहीं ना कहीं पार्टी का जो लीडरशिप है उसे जरूर यहां पर शौक हुआ है कि आखिर Farooq Abdullah ने यह फैसला क्यों लिया। और सभी लीडर्स ने बहुत कोशिश की उन्हें मनाने की कि वो अपने फैसले को रिव्यू करें, वो स्टेप डाउन ना करें, लेकिन पार्टी की जो लीडरशिप है उसकी शायद Farooq Abdullah ने यहाँ पर इस रिक्वेस्ट को मंजूर नहीं किया और अंततः ये अब फाइनल हो चुका है कि Farooq Abdullah जो है वो अपने post यानी कि वो प्रधान के पद से जो है वो स्टेप डाउन करेंगे। Doctor Farooq Abdullah Sahib has informed his colleague of his decision to step down as president of JKNC. In spite of the best efforts of the senior colleagues in the party, Dr. Saab was adamant that he would not review the decision in light of this sudden announcement, which has caught everyone by surprise. The party general secretary, as per the party constitution, has been tasked with conducting the election for party president, which will be completed on the 5th of December. Until that time, Dr. Saab continues as the president of the party. तो ये ऑफिशियल स्टेटमेंट इस समय आ चुका है। तो डॉक्टर Farooq Abdullah ने जो है वो National Conference के प्रधान पद से जो है वो खुद को हटाने का फैसला लिया है। चुनाव जो है वो बिल्कुल किसी भी समय हो सकते हैं। अब ऐसे में National Conference किसे अपना प्रधान चुनती है, ये बहुत दिलचस्प होगा, लेकिन पार्टी के लिए कहीं ना कहीं मुश्किल जो है वो यहाँ पर जरूर बढ़ी है। नमस्कार।